Hello students, welcome back to my channel, I am Jashri Yadar So, बच्चों, मैं आपको class 12th का accounts करा रही हूँ 4 chapter, that is your admission of a partner So, last class में मैं मैं आपको 15th question करा दिया था आज के class में हम 16th question करेंगे चलो फिर इस वीडियो को start करते हैं A. B. आर partner sharing profit in the ratio of 7 is to 3 C. was admitted A. surrender 1 7th of his share and B. 1 3rd of his share in favor of C Calculate the sacrifice ratio and the new profit sharing ratio of the partners ठीक है? देखो, इस question को हम कैसे solve करेंगे मैंने आपको बताया है Off आ रहा है, 1 7th of his share and 1 3rd of his share ठीक है? Off आती हमें सबसे पहले क्या करना है Multiply then minus करेंगे Right, clear? ठीक है? देखो 16th question सबसे पहले हम multiply करेंगे तो A. surrender A. कितना surrender कर रहा है उसका share 1 by 7th ठीक है? into 7 by 10 Clear? तो यह हमारा कितना आजाएगा भी? 1 by 10 And B. कितना surrender कर रहा है? 1 by 3 into 3 by 10 तो यह भी हमारा कितना आ रहा है? 1 by 10 ठीक है? अब इस case में देखो जब भी ऐसा question आते है न Off का जहां पहले multiply कर रहे हो इसमें हमें आपको एक चोटी सी प्रिक बताने वाली हूँ कि इसमें क्या जो आपका sacrifice ratio है देखो sacrifice आपको calculate करने की ज़रूत नहीं है इतना बड़ा की भई sacrifice का ratio formula आपको पता है old minus new ratio होता है ठीक है? तो आप उसको करने के बज़े आप 1 by 10 1 by 10 ही आपका sacrifice ratio निकल के आएगा ठीक है? मैं आपको आगे करके भी दिखा दूँगी तो sacrifice ratio sacrifice ratio आपका 1 by 10 is to 1 by 10 that is 1 is to 1 ही आएगा ठीक है? अभी हम solve भी करेंगे old minus new से भी मैं आपको करवा के दिखाऊंगी देखना आपका सेम आएगा ठीक है? तो यह हमेशा याद रखना जब भी off वाला question होता है जहां पर off आता है आप पहले multiply करोगे फिर minus करोगे उसमें जो हमारा यह surrender कितना surrender कर रहा है multiply करके जो हमारा निकलेगा ना वो ही आपका sacrifice ratio होगा ठीक है? अब देखो अब हम new ratio calculate कर लेते हैं new ratio हम कैसे करेंगे? minus करेंगे next step में new profit sharing ratio सबसे पहले हम new ratio new share calculate करेंगे old ratio हमारा क्या है 7 is to 3 7 minus 7 by 10 minus 1 by 10 यह आजाएगा हमारा 6 by 10 ठीक है? ऐसे हम B का new share calculate कर लेते हैं तो B का क्या आजाएगा हमारा 3 by 10 minus 1 by 10 यह 2 by 10 clear and C का share 1 by 10 plus 1 by 10 तो यह आजाएगा हमारा 2 by 10 clear ठीक है? अब हमारा निकल गया तो यह आगया हमारा 6 by 10 2 by 10 and 2 by 10 that is 2 3s are 2 1s are 2 1s are तो यह आगया हमारा 3 is to 1 is to 1 ठीक है? अब मैं आपको sacrifice ratio से sacrifice के formula से मैं आपको करवा के दिखाऊंगी sacrifice ratio का formula है हमारा old ratio minus new ratio मैं आपको short में करवा रही हूँ आपको पूरा लिखना है बच्चों ठीक है? A का क्या आता है भई? old है हमारे पास कितना? 7 by 10 minus new ratio हमारे पास क्या है A की? 3 by 5 तो यह हमारा कितना आ जाएगा? LC हम लेंगे 10 आ जाएगा ठीक है? 7 minus 6 1 by 10 B का देखलो B का आ जाएगा old ratio कितना है? 3 by 10 minus 1 by 5 LC हम आ गया 10 तो यह आ जाएगा हमारा 3 minus 2 1 by 10 तो हमारा sacrifice ratio आ गया भई sacrifice ratio 1 by 10 is to 1 by 10 that is 1 is to 1 ठीक है? clear देखो यहाँ पर 1 is to 1 और यहाँ पर मैंने already sacrifice ratio लिख दया था 1 is to 1 तो आप नीचे note बनाके लिख लीजिए बच्चे कि अगर आप इस type का question solve कर रहे हैं तो जब भी off वाला question आता है तो आपको क्या करना है यही sacrifice ratio आपका निकलेगा चीक है? is it clear? I hope बच्चो आपको यह वीडियो पसंद आयोगी अगर आयोगी तो please मेरे चानल को subscribe कर देना और मेरे वीडियो को like, share and comment जरूर करना keep supporting बच्चे thank you